हेलो फ्रेंड स्वागता आप सभीका मराड़ अकेडमी के यूटूब चैनल पर और एक अभी अभी एक बड़ी न्यूज साम निकल कर सामने आई है कि राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड मतलब राजस्तान पटवारी बढ़ती एक्जाम्स की जो डेट है वो निश्चित कर द हैं राजस्तान करमचारी बोर्ड जैपूर द्वारव विग्यापन करमवांग दिये हुए हैं और संसोधित क्रम यहां पर देख साथ है पटवार सीधी बढ़ती के उल्लोग करते वे आयोजन आमत्रित किया गए थे पटवार सीधी बढ़ती परिक्ष्या के आयोजन की त अक्टूमबर नियत कर दिनांक 8-7-2021 को प्रेस नोट प्रकासित किया गया था तदा अनुसार ही पटवारी सीधी बढ़ती प्रेक्ष्या का आयोजन निम्तालिका के अनुसार होगा जो आपका जो फर्स्ट एक्जाम्स होगी जो पटवारी की जो फर्स्ट चरण है वो ते सफव. तरिक का तिन गंटे का हो गया पीपर और साधह-ाड़े-ाठ सी लेकर साधह- finer बज़े तक सुबै साथी-ाठ साधह- armies तक पहली पारी होगी और दूसरी पारी पारी होगी वो होगी थेज को 23 को 23 होगा और साड ये भी 3 गंटे का होगा और 2 से लेकर Tuesday तक 24 तारी को भी एक्जाम सोगी आपकी 23 होगा जिसमें ये होगा साड 8 से लेकर साड 11 बजे तक तिन गंटे का ये भी और 23 तारी को एक्जाम होगी वो भी 2.1.5 बजे तक होगी ठीक है अब क्या करना है उपक्त प्रिक्षा के वियर्थी को निम्नानस्वर सूचित किया जाता है कि उक्त पदों की प्रिक्षा हे तु आप वियर्थी अपना प्रोविजिनल प्रिक्षा पत्र की वेबसाइट के स्व्यम SSO ID के माधिम से डौन्लोड करने के सम्द में बोर्ड वार अलग से विग्यपति माध्यम से सूचित किया जाएगा कि अभी आपके अडिमिट कार्ड नहीं आए हैं जैसे ही अडिमिट कार्ड होंगे जारी होंगे आप तक सूचित कर दिया जाएगा और उसको आप SSO ID से निकलवा सकते हैं बोर द्वार प्रिक्षार्थियों को अलग से पत्रस प्रिसेशित नहीं किये जाएंगे परिक्षाओं के समझेव विल सोसल मीडिया पर किये जारे ब्रामक परचार पर विस्वास नहीं करें ठीक है ओफिशल साइट पर जाना है आपको जैसरी एडिमिट कार्ड आएगा और आपको SSID द्वारा एडिमिट कार्ड निकाल लेने हैं इसकी जैसे एडिमिट कार्ड आएंगे हम आपको बता देंगे एडिमिट कार्ड किस परकार निकाल ले जाते हैं उसके लिए आप हमारे मुड़ाइड एकेडमी यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आ पटवार बढ़ती ही ठीक है और आज ही ये नोटिस जारी हुआ है थैंक्यू सब्सक्राइब